Hi everyone, uh, welcome to our channel uh, AI Master. Myself Ruturaj, I am a computer science engineer from IIT Delhi. तो इस कोर्स में हम लोग ChatGPT के बारे में बात करेंगे। बेसिकली uh, हम जानेंगे कि ChatGPT है क्या एंड उसके एप्लीकेशंस क्या क्या हो सकते हैं। आप लोग ChatGPT यूज़ करके बहुत कुछ कर सकते हो, जैसे कि आप लेटर्स लिख सकते हो, बिजनेस ईमेल्स लिख सकते हो, और यूट्यूब के स्क्रिप्ट्स लिख सकते हो, और फिर आप लोग कैप्शंस लिख सकते हो, पोएम्स लिख सकते हो, अ लॉट मोर। सो हम लोग सब कुछ बारीकी से देखेंगे कि क्या-क्या आप कर सकते हो। प्रॉम्प्ट्स इंजीनियरिंग के बारे में भी बात करेंगे कि आप कैसे अच्छे प्रॉम्प्ट्स लिख सकते हो सो दैट आप ChatGPT का मैक्सिमम यूज़ कर सकते हो। Okay, so without wasting time let's get started. So अभी हम शुरू करेंगे। ओके, सो पहले तो आपको गूगल क्रोम खोल लेना है। ओके, तो यहाँ पे टाइप करना है ChatGPT। तो पहला लिंक है इंट्रोड्यूसिंग ChatGPT, तो ये वाला लिंक को आपको क्लिक करना है। उसके बाद आ जाएगा आपका ट्राई ChatGPT, तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो पहली बार जब आप, आप लोग आओगे इस साइट पे तो आपको लॉगिन और साइन अप दोनों दिखाएगा। सो आपको क्या करना है ना, साइन अप कर लेना है। सो जब आप साइन अप करोगे तो वो आपको बेसिक डिटेल्स मांगेगा एंड देन फिर आप साइन अप वंस हो जाओगे तो आप लॉगिन कर सकते हो। ओके, सो मैं ऑलरेडी साइन अप हूँ, सो मैं डायरेक्टली लॉगिन करूँगा। सो मैं यहाँ पे गूगल लॉगिन करूँगा। ओके ओके सो जब आप लोग लॉगिन कर लोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा पेज आपके सामने ओपन होगा। सो यहाँ पे ही हमारा, हम जो भी टाइप करेंगे मैसेजेस, यहाँ पे लिख रहा है ये सेंड ए मैसेज। तो जो भी हम प्रॉम्प्ट करेंगे, जिसको हम जो भी क्वेश्चंस पूछेंगे उनको बेसिकली प्रॉम्प्ट्स कहा जाता है। सो वो प्रॉम्प्ट्स हम यहाँ पे लिखेंगे। ओके, सो ये बेसिकली लेफ्ट साइड में है जो आप लोग प्रॉम्प्ट किए होंगे लाइक history में, तो ये सब इस लेफ्ट साइड में दिखाएगा। एंड ये सब लोग थोड़ा सा ChatGPT का एग्जांपल्स दिए हैं, जैसे कि आप ऐसे बोल सकते हो ChatGPT को कि explain quantum computing in simple terms, got any creative ideas for a ten year old's birthday. तो बेसिकली आप कुछ भी पूछ सकते हो ChatGPT को। So these are some of the examples. तो हम लोग और भी डिटेल में जानेंगे कि और कितने टाइप्स के प्रॉम्प्ट हो सकते हैं जिसका बेनिफिट्स आप ले सकते हो। उसके बाद ये कैपेबिलिटीज़ उसका लाइक बताया गया है, जैसे कि remembers what user said earlier in the conversation. So basically ये कहना चाह रहा है कि आप लोग कुछ भी अगर उससे पूछते हो ChatGPT से तो ये क्या करता है ना, उसको याद रखता है। Okay, so allow users to provide follow up corrections, train to decline inappropriate request. अगर कोई भी आप न्यूडिटी कंटेंट या फिर कोई भी um, अनाप शनाप सवाल पूछते हो तो वो उसका आंसर नहीं देगा। ओके, सो ओके, यहाँ पे लिमिटेशंस भी आपको देख लेना है कि may occasionally generate incorrect information. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अगर लाइक कभी कभार ये लोग हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आंसर्स नहीं देते। ओके, सो आपको इस चीज़ ध्यान रखना है कि कभी कभी ChatGPT भी गलत हो सकता है।
तो अगर आप लाइक uh, कोई भी डोमेन पे काम कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप वो डोमेन पे एक्सपर्टीज़ आपका हो सो दैट आप क्रॉस चेक कर पाओ कि इसने जो भी लिखा है वो सही है कि नहीं, नहीं तो गलत होने के चांसेस भी रहते हैं। ओके ओके may occasionally produce harmful instructions, ये भी हो सकता है। And limited knowledge of world and events after 2021। So basically 2021 तक uh, ये मॉडल ChatGPT ट्रेन हुआ है। सो बेसिकली ChatGPT एक मॉडल है जिसमें कि आप टेक्स्ट इनपुट देते हो और वो टेक्स्ट आउटपुट देता है। So it is basically a text to text based model. तो जिस पे एक आप सॉफ्टवेयर है तो उसको उसको आप इनपुट टेक्स्ट देते हो, वो आउटपुट टेक्स्ट देता है। ओके सो अब जब आप इनपुट दोगे टेक्स्ट तो वो बेसिकली क्वेश्चंस होंगे और प्रॉम्प्ट्स होंगे और उसका जो आउटपुट होगा it will be the answers. Okay so ChatGPT आपको आंसर्स देगा। So let's get started. So ये आपको लाइक बेसिक्स अभी कुछ सवाल हम लोग और लिखते हैं यहाँ पे एंड देखते हैं कि ChatGPT उसका रिप्लाई कैसे देता है। Okay so for example can you tell me places to visit in India. Okay so अभी हम उससे पूछ रहे हैं कि इंडिया में कौन से प्लेसेस हैं जो कि हमें विजिट डेफिनेटली करना चाहिए। ओके सो ये बेसिक सवाल है, हम आगे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में देखेंगे कि इसको कैसे हम लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। ओके सो अभी ChatGPT आउटपुट दे रहा है। Okay certainly India is a vast country with a rich cultural heritage. तो इंडिया का डेफिनेशन पहले थोड़ा सा लिख दिया उसने। तो here are some popular places to consider, जैसे कि आगरा हो गया, famous for Taj Mahal and all, Jaipur हो गया, pink city, Goa, Kerala, Delhi, Mumbai, Varanasi, Darjeeling, Amritsar, Udaipur. Okay तो यहाँ पे वो लिख रहा है अभी these are just few of the many amazing places to visit in India depending on your interest and travel styles, these are the countless and destinations to explore. There are मतलब और भी बहुत सारे डेस्टिनेशन है वो बता दे रहा है आपको। और अब आप लोग देखोगे कि ये लेफ्ट साइड में आपने जब भी ये पहला प्रॉम्प्ट लिखा तो ये सेव हो गया। तो बेसिकली ChatGPT अब याद रख दिया है कि इसने ये आउटपुट आपको दिया है। ओके और भी आप लोग बहुत क्वेश्चंस uh, पूछ सकते हो, जैसे कि can you give a detailed description about say for example हम टाइगर के बारे में पूछते हैं तो अभी ये टाइगर के बारे में एक डिटेल डिस्क्रिप्शन आपको दे देगा। ओके सो लाइक दिस आप उसको अभी बेसिक्स लेवल पे आप कुछ भी उसको क्वेश्चंस पूछो सो दैट ये आपका थोड़ा प्ले अराउंड हो जाएगा। थोड़ा सा आप इसको खेलो उसके साथ कि क्या क्या ये कर सकता है। थोड़ा नॉर्मल क्वेश्चंस पूछो कि लाइक अगर आप उसको इवन रेसिपीज़ भी पूछोगे खाने के, वो भी बता सकता है। कोई भी अगर लाइक आप चाहते हो कि एक पोएम लिखना तो वो भी आप लिख सकते हो। जैसे कि अभी हम लोग एक पोएम ट्राई करते हैं तो ये देखिए अभी टाइगर के बारे में इसने पूरा यहाँ पे लिख दिया है।
टाइगर फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, उनका बिहेवियर टाइगर का, हैबिटेट, डाइट, कंजर्वेशन, तो ये बेसिकली पूरा आपका टाइगर के बारे में स्क्रिप्ट आपका रेडी है। तो यहाँ से आपको ये क्लिक करके आप कॉपी कर सकते हो डायरेक्टली। ओके, एंड जहाँ पे भी चाहिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। ओके, सो अभी हम लोग जैसे कि चाहते हैं कि एक पोएम लिखना, और write a poem about rain. Okay, so हमने उसको कमांड दे दिया कि एक पोएम लिखो रेन के बारे में। ओके, सो ये आपके लिए एक पोएम पूरा बना के रेडीमेड लिख देगा, जैसे कि rain drops on the window pane. एक सेकेंड, इसको पहले जनरेट हो जाने दीजिए। ओके, सो ये जनरेट हो गया। देखिए पूरा अच्छे से पोएम विथ आपका यहाँ पे raindrops on the window pane, pitter patter in rhythmic refrain, softly tapping on the roof as if to say here's the proof. इसने एक बहुत ही अच्छा सा आपके लिए रेन का रिदमिक, जो कि रिदम भी है, तो रिदमिक पोएम भी आपके लिए लिख दिया है। सो आप अभी फर्स्ट, क्योंकि ये बिगनर क्लास है, सो आप यहाँ पे प्ले अराउंड करो, कुछ भी ChatGPT को पूछो, जैसे कि लेटर लिखना हो, ऐसे लिखना हो, बिजनेस ईमेल्स लिखना हो, बस बेसिकली आप यहाँ पे ट्राई करो। In the upcoming classes, okay, in the upcoming lectures हम लोग डिटेल में जानेंगे कि कैसे ऑप्टिमाइज्ड प्रॉम्प्ट्स लिखा जाता है एंड कितना अच्छे तरीके से हम लोग ChatGPT का यूज़ कर सकते हैं। Okay, thank you.